यो वाट्स आप गाइस उज्वले अगर तो अब यह मैं आपको अपने अमेजिंग मल्टि टास्किंग फोकसिंग स्किल्स प्लस रिफ्लेक्स दिखाने वाला हूं तो फस्ट में अपना में हाथ ले रहा हूं इसको अपने सर पर बस यू करने वाला हूं और जो सेकीन एंड ह उसको पने पेट पर ऐसे से करने वाला हूं दोनों को एक साथ करके दिखाता हूं सोचने में आपको सिंपल लग रहे होगी बट आप भी ट्राय करो और आप से हुई तो कॉम्ट में बताओ तो अब बारी है रिफ्लेक्स की तो गाइस ये था मेरा रिस्पोंस टू धी हैस् गेमिंग इसको दिखाओ वाइन्स बन थी है वैसे अपना में टास्क वाइन्स चोरी करना नहीं था अपना में टास्क था वहां के मैं उपर से गिर गया गलती से सारे कपड़ों में कीचड लग गया हाथ मैं यही कहा था अपना में टास्क था वहां पर जो बंदे काम करते हैं जो वाइन्स बनाते ह मारना और उनकी जगा को पूरा पूरा डेस्ट्रोई कर दे ना जो की हमने किया उनको हुअगा तरह से बा 쪽न से करद्याना क Kollege बॉरी तरह गद्डे हो चुके हैं वहात ही चखके नहा leg ॉर साथी वी भी बहात जाह बड़ रही है यह भी आराम से शेव करेंगे फिर उसके बाद हम लोग को चलना है सीधा होसे के पास और वैसे गाइस आपीना मुझे एक बारी चलके जॉन मॉस्टन की वाइफ अभी गेल से बात करनी है शायद उसे कुछ इंपॉर्टेंट बात मुझे बतानी होगी फिलाल यह दो कोई पीछे से आई गई मैं इसका नाम ले रहता है हलो क्या बात है क्या पास काम आ गया तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि ओके बाई मैं समझ गया मैं चले जाओंगा हाँ तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने मोंशाइन के वहां से वो जो वाइन्स चुराई थी उन वाइन्स चुप रह मोटे यारता से बात नहीं करनी वो जो वाइन्स है वो बहुत ज़ादा महंगी है और जो जो जॉन मास के बीच में करेक्टरस के बीच में प्रॉब्लम हो रहे होगी बट आप लोग धीरे धीरे जान जाओगे फिलाल यह है मेरा टेंट जहां पर मैं रुका हूँ यह अपनी गाड़ी है जिसमें अपना सारा समान रखा हुआ यह अपना बैड है और अभी मैं यहां पर शेफ कर हूँ एक दम अलग की लुक बट यह भी नहीं साइट की कम करूं तो हो भाई यह काफी ज्यादा हुपी है हां तो अभी मैं थोड़ी सी यह वाली बियर्ड रखने वाला हूँ मुझे क्यों कि यह सबसे ज्यादा बैस लग रही है लेट्स को अपनी बियर्ड थोड़ी साइ मैं चेंज कर लेता हूँ डच से मैंने बात कर लिया है कोट्स वगरा अगर यहां पर मैं देखू तो सारे ही बड़ी है वैसे काम करता हूँ पूरी की पूरी आउटफिट चेंज कर लेते हैं एक ही बार में वह मेरे साबसे ज्यादा बेटर रही है और इसमें आर्थर ना नहीं काफी ज्यादा बड़िया लग रहा है फिलाल थे जल्दी से बड़ी चया पर है सब की फड़ा फट से अपना काम करें उसने सब को जॉब सलche k использовать बनाना है तो यह को लिए त्यार करनी है लेट्स को फटाफट से अपने होर्स को यार एक तो ना इस जगा के मुझे रास्ते बिल्कुल नहीं समझा थे हैं कि आकर किस जगा से मैं आया हूँ और किस जगा पर मुझे जाना है और अपना यह जो गैंग भी इस है ना गाइस इसके चारो तरफ डज ने बोडिगार्ट्स भी लगा रहा है जो कि अपने गांग के बनने हैं बोडिगार्ट्स नहीं बोलेंगे वह सिक्यूरिटी के लिए लगे में हैं बाकि यह उपर होस है हलो ब्रो वाट्स आप ओ ओ ओ अराम से अराम से डिस्क ब्रेक लगा दिए तो एकदम काफी तेज हो रहा है बाए पैकसिस फिलाल यह रहे वह दोनों के दूनों जॉन एंड होसा है हलो इसलों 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 के लिए मुझे बुलाओ किया बढ़ा इसमें से जो पैसा आएगा वह मारा हो सकता है और और सेकेंड चीज यह कोई छोटा मोटा काम नहीं है क्योंकि यह जो पीछे पड़ा हूँ है यह बहुत जादा महंगी चीज है और सेकेंड चीज की चूरी का माल है तो हम लोग फस भी सकते हैं तो शाद से इन लोगों इने अपनी सेफटी के लिए हमें यहाँ पर बुलाया है बाकी जॉन वापिस चाच चुका है मैं अपने होर्स को बुला लेता हूँ यह पर वो भी अपना साथ साच चलेगा फड़ा फड़ा से गाइस निकलते हैं सीधा हम लोग जहां पर यह में लेकर जाना जाता है और राइट गाइस तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना हम लोग इन वाइन्स को बेचने के लिए एक बहुत बड़े मेंशन में जा रहे हैं जिसमें कोई बहुत अमीर बंदा रहता है जो कि शायद से इन सभी वाइन्स को खरीद लेगा बाकि यह जो अपना दोस्त है न हो से यह हमें कह रहा है कि इस जगा पे ना दो अमीर बंदे रहते हैं एक है ग्रेस फैमली और दूसरी है ब्रेथवेट और यह दोनोई फैमली आपस में एक दूसरे से जलती है या फिर इनकी आपस में फाइट है बाकि अभी हम लोग जिनके घर पे जा रहे हैं यह ब्रेथवेट फैमली फटाफट से गाइस चलते हैं वैसे आप लोग को याद होगा अपनी ग्रेस फैमली की एक मेंबर से दोस्त ही आ रहे है मुझे यहां पर थोड़ा बहुत डर लग रहा है क्योंकि शायद से यह पनी इस गाड़ी को अंदर नहीं ले जाने देंगा हेलो बॉड़ी गाड़्स ओके आ गए हैं लोग मैं मैं रोक रहा हूं गाड़ी रोक लिए डिस्क ब्रेक लगा दिया है आँ बैक में मौन्शाइन है ब्रो ओके तो चेक कर रहे हैं भाई सिक्यॉर्टी बहुत तगड़ी लगा रही है और जो इस खर की मालकीन है वो एक लेडी है मतलब यह बात हमें पता नी थी और इनको महरे पर शक है कि यह शायद से पहली बार यहां पर आ रहे हैं फटाफट से अपनी गाड़ी हम लोग अंदर लेकर चलते हैं इन्होंने एक बॉड़ी गाड़ को यहां पर बिठा दिया और होसार बाकी हां यह ब्रेथ वेट है शायद से फटाफट अपनी घोड़ा गाड़ी को यहीं पर खड़ी कर दे क्या कि और आगे लेकर जाना है भाई वो लोग भी हमारे पीचे-पीचे आरे हैं गोड़ा लेकर आगी वो उन्दर से इन्दर से इन्द मार्क फर वाट जादा यह बहुत अकुडू लग रही है तो चोरी-वोरी करने नहीं आया हैं यहां पर भाई क्या है यह Okay यह कहरे कि वहां हमारी यह पहले सी उन्दर का अपर था आपकर समछा तो शायद से मूंशयन वाला बिजनस इनी का था गया मैंने बाद आखा था लोग मैंने पासर लोग एक्र वाज़र खेला है Okay आपने जैसा का वैसी करेंगे भाई यह सुची में बहुत ज्यादा अमीर है प्लस बहुत ज्यादा अकुडूबी है तो यह कहरें कि मुझे पता है यह समान ग्रे नहीं यहां पर भुजवायोगा मतलब ग्रे फैमली के बंदों ने हां तो फड़ावट से भी चलते हैं इसने हमें बोले कि जितनी भी यह न मतलब इसे में पैसे देये जितनी यह आती तो सारे 안돼 मिल गे ढवर इसने कुछ एक्सरा पैसे दे न की आन भी कि अदिए नहीं को फ्री में जाकर बाट दे इक-स-एक काम करने प्ड़ते हैं चलो मज आने वाला वाल राइट गाइस तो अभी फिलाल हम लोग की घोड़ा गाड़ी लेकर पहुच चुके हैं सीधा रोड्स सिटी में वहां पर बहुत बड़ी बड़ी बिल्डेंग्स भी है फिलाल अभी लोग पॉच चुके उस गाउं में जहां पर हमें यह सारी की सारी वाइस बेचनी नहीं सॉरी फ्री में बाटनी है लोगों की पार्टी करवा देनिया है अज जितने भी बंदें पैसे कम लेकर आया थे य काड़ी हम लोग यहीं पर खड़ी करते हैं और जल्दी से ना हम लोग अंदर चलते हैं मुझे पहले समान उतरवान है ठीक है ठीक है मैं अराम से उतरवा देता हूं हमें थोड़ी से लेकर चलने है शायद पहले टेस्टिंग वगारा के लिए उसके बाद में लोग सारी ले जाएंगे इतनी ज्यादा वाइन वहां पर अल्रेडी थी जो कि हमने डिस्ट्रॉय कर द है शायद हेलो जेंटलमें आप अमें अंदर आने दो गए है हलो है तो अभी यह जो वाइन्स की बोटल क्रेट है यह मैं लेकर यहां पर आ चुका हूं और कुछ भी बोले जा रहा है ठीक है तो यह यहां के गार्ट्स हैं यां यहां के बंदे हैं यह कितने जूटी-जूटी कानी पड़ा पड़ा बना जेता है होसे भी तो उन्होंने इस बोटल के अड़र्टाइज में अरे अब ढंक से चलने क्या कर रहा है अंदा है क्या हाँ ठीक है फड़ा पड़ा जंदर चलते हैं हम ने थोड़े बूट पैसे देती है कि तुम ज लिए लेट्स गो फटाफट से भी हम लोग चलते हैं यहां पर और इनको भाई आज भर बर के पिलाएंगे एकड़ मजय आने वाले फिल कोई सुन नहीं रहा है सब हरानो रही कोन आगया है सारे के सारे लोग कुछ हो गए फुल-फुल आजो वाई आजो वाई आजो कि करें वाड़ावाट से फुल एकडम पार्टी चॉलने वाली यही मज़े वाई अर्ड-ड-ड-ड-2 के फुल रियल-लाइफ एक्सपिरियंस बाई ओल टाइम का लो यह लो तुमार ले गिलास और तु भाई अभी अभी कुछ से ग्लास बरने तो पहले ग्लास उटाएंगे फिर इसके अंदर यह डाली बोटल और ले वाई तेरे ले हो गया फड़ा फट से चड़ाओ इसे यह लो भाई अपके लिए एक लिए गिलास लाओ आँ इसको भी करने वाले हम लोग पूरा का पूरा एक बोटल यह ले भाई तू भी अराम से फुल मजे में पी बोटल खतम दूसरी बोटल तीसरा ग्लास जोतरा ग्लास यह क्या हो रहा भाई फटा-फट से इनको आज पिलाने वाले गाइस यहां पे ना बहुत जादा भीड लगी है लो कि सारे फुल मस तो रहे हैं इसे पीने में लग रहा है यह बहुत जादा ही बेकार चीज़ है कि सबका एक दम दिमागी चक्रा जारा प्यो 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 खतम करो इसको पूरी आज उन्होंने इमें पैसे एक्स्रा दी है तो हम लोग अपना काम भी पूरा करने वाले हैं ले इसमें बात बाते प्रॉब्लम निगल तीरी ऐसी कि तैसी बदमाज बने दो वह विट उपर से भी आगा भाई यह बड़ा गलत सीन है हां तीरी ऐसी कि तैसी निकले यहां से बहुत ज्यादा बंदे आँपर आ चुके हैं मुझे ना पहले गाईस अंदर जाना होगा और एक थोड़ी अच्छी गन निकालने होगी बहुत ज्यादा ओ रुख जाओ यहाँ पर कुछ लाइट्स हैं बट उनको फोड़ने हैं कोई पायदा नहीं है उपर भी कुछ बंदे आ गए हैं और धूल मिट्टी इतनी ज्यादा होड़ रही है नहीं इस फाइरिंग का स् मुझे अभी अंदर जाना होगा अपनी दोनों गन में निकालके इन सब को फोड़ने वाला हूं आ जाओ जिसके अंदर दा में आप भार निकलो भाई उस टाइम तो बहुत फाल तो बोल रुख जाओ एक सिगिन कुछ तो घड़बड़ है मुझे उपर से शाह से होसेई की है छोड़ फॉसको का रहता है अचNews पीछ इसको नेशे जाके गिर गया वह सिधा वह विट पीछे से भी आरहे यह सामने से मुझे अन्निया रहा हुआ वहमें यहां से भागना जी है सबने तो पिछ वाले गेट से व लोग आने वाले अबम यह मुझे सबसे पैले होसे नह सकती है होसे को बचा के रखेंगे तो बहुत ज्यादा साइसीन रहेगा पतीरी ऐसी कि जाना यहां से फटाफट होसे गन उठा ले हार किसी की ओ नहीं ओ तेरी भाई यह होसे को लिजा के सीधा नीचे गिर चुका है अच्छा है उस पर विस्टल थी उसने उसे ठॉक डाला हम हम भी यहां पर एकदम नीचे से वैगन पर आके कूद चुके हैं और बैठ गए हैं वैगन पर बट मुझे लगता नहीं है यह लोग इतनी ज्यादा असानी से मानने वाले हैं रुक जाओ वो साइट से घोड़े आ रहे हैं कुछ तीरी निकल यहां से वह भाई नहीं वहां पर शाहर से कुछ ब्लास्ट वह जिस वह जो घोड़े थे उनमें भी एकदम आग लगी और वो बेचारे जल गए अपने पिछे कोई आ रहा है तू कहा रहा है कहां भीड़ रहा तू इतर एक निकल यहां से हैट शॉट पड़ा इसके मस्तवाला अच्छा तो यह लोग हो तेजी भी और मुझे पता नहीं ऐसा क्यों लग रहा है कि हम लोग इस ट्रेन में बहुत बुरी तरा ठुकने वाले हैं और जल्दी से भगाले भाई बाकी मैं देख लूगा वाव साही टाइम पर निकल गए सामने से और बंदे आ चुके हैं मुझे इन्हें मार के डाउ बहुत बुरी तरह मारे जा चुके हैं बड़ सामने से एक और आ रहा है और इसके पास मोलोटोव है इसने अगर हमारे उपर वह फैका ना तो हमारे पूरी पूरी घोड़ा गाड़ी मतलब यह जो वैगन है यह जल सकती है मेरे साब से अभी हम लोग सेफ हो गए हैं बस कही पर भी अपनी गाड़ी ठुकनी निची है वरना प्रॉब्लम वापिस से क्रियेट हो जाएगी तू मेरे पीच्छी था क्या मैं दिखा ही निकल यहां से वेट फाइनली सारे के सारे मारे जा चुके हैं शायद अभी आग ने मिरको तो कोई नहीं दिख रहा पीछे भी मिरक ने गई थे और कितना जमेला हो गया भाई इतनी से देर में भाई वाव अभी कहा करना है ओके शायद से हम लोग थोड़ी देर के लिए यहां पे छुपने वाले हैं भाई बहुत जादे गलत सीन हो गया था कसम से बढ़ ठीक है अभी सब कुछ हो किया कोई डरने वाली बा बात हो चुकी है और यह तो वह मूंशाइन से लेकर यहां से चला गया है और हम लोग वापस आ गए हैं डच के पास ओल ड्राइट तो अभी मेरी डच से बात हो चुकी है यहां पे और वह उसको ना बस अपने डैडी का ही बदला लेना है शायद वह बहुत बुरी तरह किस भी किसी चारा गया होगा तो डच कहरा है ग्रेट और ब्रेट वेड दोनों बड़ी बड़ी रिच फैमली है इं दोनों के बीच में बढ बडिया मोनलाइट आरहिया ए फिलाल अभी ना मुझे एक बारी जाना होगा जान के पास ऑ शाड़ी लेनी के पास अर साइध से वो भी अपना काफी बड़ा दोस्त है सामने वो दिको ट्री पे बैठा हुए आराम से हलो लैनी क्या बात है तिरको मैं चले जा भाई यहां से मूड खराब करता है मेरे को नहीं जाना ठीक है निकल यहां से ठीक है अभी फड़ा फट से हम लोग चलते हैं लैनी के पास इसे करते हैं पिस्टल लेके बैठा हुए क्या होगा ब्रो एक बात कर लेते हैं देखते क्या यह कहना चाहरा है हमसे अ इस हां फोल्ड इस होल्ड गोल्ड दच नोजए इस इंधिक इस आफ्टेर इस वें निभी इस टोलन क्या मिला यहां था इस तो इस जोड़े आपक्छिया अच्छा को दूझे वेपन दीलर का सो मस्त कुछ मिलने वाला है एक के बाद एक बड़िया मिशन्स भाई आते रहते है ठीक है विर तो चलना चाहिए फटा-फट से लेट्स को फटा-फट चलते विर दिक्कत वाई लेनी सही में बहुत जादा बड़िया वन्न है हाँ तो मैं ही गहरता है शायद से आपने लेना बहुत जादा बेस्ट है क्योंकि लेनी कह रहा है कि यहां पर इसको कुछ वेपन डीलर्स की बारे में पता चला है जो कि वेपन का शाद से इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं और अभी मुझे लेनी के साथ जाना चाहिए तो यह अपना होर्स मेरे घर के बाहर क्यों बानता है वे पता नी चलो कोई ने अपना दोस्त है कोई दिक्कत वाली बात निकल लेते हैं डच हमें देख रहा है बट ऐसे कोई डर कि जब हम लोग निकले थी तब काफी जादा रात हो रही थी बट अभी देखते ही देखते आस्मान खुल चुका है सूरज उगने वाला है और सुबह भी होने वाले है शायद से यह सुबह के चार बज़े सूरज ने उगता सुबह के छे बज़ रहे होंगे फिलाल अभी ह इसी जगा पर हमें लेकर आगे है कुछ हॉरर प्लेस लग रहे है क्योंकि यहां पर जितने भी ट्री है उन समें पतिया नहीं है पता नहीं क्या इस सीन है फिलाल मस्त सुबह हो चुके मस्त मौसम भी हो रहा है फड़ापर से चलते इसके पीछे पीछे यारी बहुत इससी जगा लग रहे है मुझे यहां पर जाने का मन भी नहीं कर रहा है और वो जो वेपन डीलर्स है शायद यहीं पर आरते हैं यहां पर तो सही में ऐसा लग रहा है कोई वार वगारा हुई होई है तो यह आउपोस्ट रुआ करती थी ओ भाई यह वास कहा से है मिरको लकडी वेकरा गिरने की अवास थे सही में एक बार को तो डरा ही दिया था जैसे शॉट चला आया हो सामने से किसी ने और हमारे लैनी के पढ़ रता ही हो ओके यह एनिमल ट्राप लग रहे है मुझे सारे के सारे नहीं यह शाद से खाना पकाने के लिए होते हैं पता नहीं यह जानी कैसी पुरानी अजीब सी टूटी वी जगह अंदर चलना चाहिए कि एक बारी मुझे भी मैं जाके देखता हूं रुग जा रहा है यह जीब पुरानी सी जगह पर कोई रहता होगा रुग जो हाँ इंस्पेक्क करते हैं चल कि एक बारी देख लेना चाहिए क्या कोई ने चुपके रह रहा हो यहां पर को이다रा कोणा रहा हरे है कोणे ट्रैक पर मुझे तो कोई भी इंगल नेजर नहीं आ रहरे 시발सिंग वे शायद से कौई है जिसका में पीछा वह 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 देखो साइम स्वादकर और लेकर जा रहा है हमई इस गांडि पिच में जाते हैं या सामने व्यगं जा रही हैं हमें इसका पीछा करना इसी कें अंदर हम चेंदर हम मुझे लग रहे है जैसे उसने अपनी वागन में कुछ ने ने रिविन पर जाने का कोई při मतलब भी निशी सिवात को जाएगा उसको हमारे उपर बाकी हां उस जगह पर पहुँच चुका है जहां पर इसे जाना था फटा फट से हम लोग भी चलते हैं बताशला गेट वगरा बंद हो जाए वैसे यहां पर कोई गेट तो है नहीं रुक जाओ अभी फटा फट से हमें इधार एक बारी छुपना है ओ विट वह बाई कितनी ज्यादा जगह यह वाली भी मुझे लग रही है जगह रुक जाओ मैं अपने ट्री को चुपा लेता हूं वेट यह बहुत साइज जगह है फटा फट से उतरते हैं और जल्दी से चलते हैं लैनी हमें जगह मिल चुकी है हमें वेपन्स लेकर यहां से निकलना है ओके-ओके मैं फुल तो मेरे पास यह स्नाइपर है मुझे इसके ओविट यह वाली स्नाइपर नहीं मिरको अपनी दूसरी स्नाइपर निकालने हैं जिसमें स्कॉप लगा हूँ है वो शॉटगन थी और अभी मुझे यहां पर देखना है हां यह डाइनामाइट है यह सारे के सारे यह बंदा ले बहुत सारे बंदी भी हैं भाई सार शुप ओके अभी नगाइस अमने जॉन को मतलब की या तो हम लोग डाइनामाइट पर शूट करके उने मारे या फिर लैनी को भेजते हैं लैनी उन्हें जाके थोड़ा बो डिस्टाप करेगा और हम लोग तब उने मारेंगे तो के लै लैनी अगर मैं तरको ना बचाआ पाऊं क्योंकि मुझे कोई आइडिया निया अगे क्या होने वाला है लैनी विचारा फुल हमत वाला बनके बिना गंज के वैपन डीलर से मिलने जा रहा है वो भी उनकी सीक्रिट लोकेशन पर कांगय उनको दिखे नहीं रहे रहा है उनस इनोनी उसके ऊपर एम कर लिया है बेटा चल नहीं ची है वो वेट वेट चल नहीं ची थी टू मेरा को लग रहा है वो मार देगा अपर लैनी पंगे क्यों ले रहर है इसकी एसी की तैसी यहे मारेगा इसले मैने से पहले उड़ा यह उड़ा यह रोग नुभभाई यह मै कुछ तबाई कर डालूगा आ आ आ रुख जा ले ऐसे की तैसे तेरी लेट्स को विट सामने से उस बंदे ने लैनी को गिर ओ तेरी फाइसाब यहां से लैनी को इसने लपेटी दिया था उल्मोस्ट चाकू लेकर आया था बट मैंने उसे मार दिया है और यहां पर तो भी और भी बहुत सारे बंदे हैं रुख जाओ मुझे यहां पर एक डाइनमाइट ओर दिखाता जो कि मुझे पोड़ना होगा लेट्स को विट यह बहुत ज्यादा पास आ चुका है तू निकल यहां से एक बंदा ओर आ रहा है रुख जाओ तू भी निकल यहां से एक मिनिट और गन को अपनी असलीप पावर दिखाने होगी हां कोने भाई रुख जाओ निकल निकल एक और लेट सीधा चेस्ट में लेट्स को यहां पर और भी बंदे हैं और यह जारा तू यहां पर इनकी यह पड़ी है इस पे मारते हैं बट यह शायद से वह अला डबा नीता जो म मैंने पहले निप्टा दिया वरना वह बाद में जरूर दिक्कत करता बाकिये भी फड़ा फट सेने इनके पास चलते हैं और इनका फुल एकदम मूँ मैं फोड़ने वाला हूं बाई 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 पड़ी पड़ी कहीं से तो बहुत बुरे वाली मेरे पड़ने वाली है यह एक बंदा और बचा है उसको भी लैनी ने मार दिया यहां पर शायद इतनी बंदे थे क्या है यह कितनी जाह वैड़िया है interview जाइड करता ह mats 1500 देखने को नहीं मिल रहा है यहांपर बस टूटा फूटा कबार समान पड़ा हुए बट इधर तो डाइनामाइट्स के बहुत बड़े बड़े डब्बे हैं यारी अपने बहुत ज़्यादा काम आएंगे बाकि यह कोई चीज मिली है पतानी के गान ओयल कई ना कई तो काम आता ही होगा शाद से गन को साफ करने के लिए फिर उसकी जो अंदर वैसल होते हैं उसे क्लीन करने के काम आता होगा बाकि उपर वाले फ्लोर पे भी खास कुछ है नहीं यहां पर एक वाच है वाच ले लेते हैं टाइम देखने के बहुत ज़्यादा काम आती है बाकि इस यह वाला रूम तो लोक रुक है खुलेगा क्या लात मार के तोड़ने से पतानी शायद नहीं खुलता तो भी क्लाइम उन्टु दा वैगन एंड चेक दा क्रिड ओ ठीक है ताइम बॉम तो नहीं प्लांट कर रहा है ना पता चला जैसे डबा को लूँ वैसे एक बड़ा ब्लास्ट हो जाया हमारे मूह के आगे लेनी तो खुद भी चेक कर सकता था यह चलो कोई बात नहीं हम य इसले वो पहचान में आती है कि स्नाइपर है जोन भी मिर को पूरी सेम लगती है फटाट से गाइस अभी इन घोड़ों को लेकर निकल लेते हैं भाइखने ए बट मुझे थोड़ा ऊच्छोडप को लेकर निकल ले पर मुझे fire नहीं बोट भी ठोड़ा भासते में कोई गर देखने आज कितनी ते जी ये लोग भागेंगे वेट इससे में को बात करनी चाहिए रूख जो मैं से डिफ्यूज करता हूं येस हम नॉर्मल बिजनस कर रहे हैं वो कह रहे हमने किसी ऐसे बंदे से डील नहीं करें अबे करी तो थी उस दिन अबे लैनी भागल हो जाता है कि भाई तू बैठे बैठे रुख जा एक बंदा नी मराया तेरसे ठीक है ना गोली मत चलाया अगर तू इसने घुसे में उड़ाई दिया फालतों की बाते कर रहे थे अब फड़ा फट से निकल लो गोलियां चल गई है अगर अब कोई और आगया तो बैंड बच जाएगी फाई यार डियार टू मतलब ता भाई लेट्स को रिलूट कर लेते हैं अपनी गन को और जल्दी से ना किसी सेफ जगह पे चलते हैं ओके गाइस तो जैसा कि आप लो शो चुके हैं कि हम तुनों वापस आ गए हैं वैसे वह लैनी नहीं चिला के बोला था तो यह वह राइफल्स हैं यह शॉटकन ही है राइफल्स ही थी लैनी अलग बंदा भाई सबसे ज़्यादा बेस्ट बंदा लगता है मुझे इस गैंग बेस में यह ताकि काफी सही स्नाइपर हमें मिल गई है और हम लोग ने इस स्नाइपर को साफ कर सकते हैं इसमें कस्टमाइजेशन कर सकते हैं अपने सापसे फुल-फुल तो यह है एक बोल्ट एक्शन राइफ वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वाली वीडियो ची लगई हूँ तो फड़ा-फड़ से इस वीडियो को जाके लाइक कर देना इस वीडियो पर एम करते हैं 450,000 लाइक के लिए तो जली से जाओ लाइक कवरें दबागी गोल कंप्लीट कर दो चैनल पर लिए चैनल झाल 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 झाल